जिला मुख्याले से इसकी दूरी 23 किलो मीटर तो वहीं बलॉक से 15 किलो मीटर दूर है जिला में अच्छा विकास कराया है यह गाउं विकास के पत पर अग्रसर है लोगडाउन के चलते भी ग्राम वासियों की काफी मदद की गई है ग्राम प्रधान शाइस्ता और सचिव अधर सिंग के सयोग से स्कूल के साथ साथ सडको का भी काफी विकास कराया गया है उन्होंने अपने कारेकाल में गाउं को किस तरह से सजाया है और क्या समस्याएं अभी बाकी हैं आईए जानते हैं प्रधान पती की जबानी टुडेट उन्फोर न्यूज में आपका स्वागत है इस समय हम मौजूद है ब्लोग जोया के कखराली माफी ग्राम पंचायट में यहां प्रधान द्वारा अब तक बीते कारेकाल में क्या क्या विकास करवाए गये हैं किस तरह से यहां कोरोना कार्व में लॉक्डाउं के चत्रे लोगों की मदद की गई है और क्या खोशिशें इनकी आगे समय रहते जारी रहेंगी किस सब के बारे में हम यहां रधान पती से बात करते हैं आपको जार्कारी गएंगे तो आईए बात करते हैं ग्राम रधान तो टुड़े टूपोर यूजना आप स्वागर है जैसे कि प्रण जी ये कारेका तक समामती की और है अब तक के बीते हुए समय में क्या-क्या विकास कादे आपने गाउं में अब तक परवाद आज़ें तो जमना पिढ़ान वाना जा तो जाओं की दिल बहुत ठराबती और हर गाली में वह खरण ये वह जाना जाले वाले ले अक्टी हम दीतों इस ना पर जानवाना तो मैंने खुड़े गार संवर्णारी विकैस काद जो में आज़िक अज़ा है इस जाइए मूनन में अहां वर्प गवालियों कि वह टूब कर दो जो जायों धो यह ज़ी रह तथ संपीड हो जो प्रयों सब्सक्राइब जो समय बाजी बचा रहा है उसमे जो भी अग्या ज्विटाथ से जिक काुटा वह जाए, जो थोड़ा करने जो जो समय बचा रहा है. अभी वे गाउं में लगबग कुछ परिवार ऐसे हुँगे जिने आवास में जरूरता तो कुछ परिवार अभी दूरता नहीं हो जैसे कि केंदर सरकार की जो योजनाएं लाभू हुई है लगबग सबी लोगों को कितने परसंट मिल पाता है तो कि अधार नहीं है तो पूल को लिया है और वादी जिसके ताहर सही है उसमें लगबग सबीकों कि जोगा है कि अधाथा अधा वादी लोगों को मिला है ना अधार सफाइब को गेरे लगांगी है अधागी है ही सांप सफाई के वस्ताहि गए है si जोगे सबीने काई हुआ है र शब मतांगी कि अर्अट हमकरा है आप उदब दो कर्मचारी आपने तरफ से रहा रहे हैं तो तीस सारी जागा वह लुगता है आपने गाउं में सब्सक्राइब कराया है। में सब्सक्राइब कराया है। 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 अब अपने गाउं को और जर्दा सुन्दार रिक्षिट करने के लिए। क्या पुमपांग शकार करने चाहिए। अब अपने आपने काम में क्या कोई समस्या ऐसी आप में सूश करते हैं। इसके लिए आपको लगें कि गाउं को पूरी करा से विकास सी, जिसे हम कहें कि एक यह गाउं कूरी करा से लिक्षिट के उसमें क्या समस्या बिनाने रिखी है। अब शुमपांग श्या कर दो लोग गवाद में से लिक्राइब करते हैं। इसके लिए जिले में समया बावाद में से लिक्राइब करने से लिक्राइब करते हैं। जुटोल पाहर रहा हैं सुट है उसे साथ पर बादे पानी है जहां पर जैसे कि अमरोहा जिले में काफी कोरोणा केसि आए हैं सामने और अभी भी लगातार कोरोणा के केसि पूरत देव में दिन पर दिन बढ़ते जा रहे है तो इसको लेकर अपने गाम बाचे पोई कुछ कुछ जातर संदेश देना चाहिए इसको लिकारे काफी कारेकार में काफी विकास इंडे बारा करवाया गया है जिसके लिए यहां ग्रांपरदान ने पुर्मों कुछ सरकार से मांग की है कि गरीबों के लिए यहां आवास जो है जरूर आजाने चाहिए जो यहां निर्मित नहीं है जिनका होना पटे ग्राम पंचायक के लिए बहुत जरूरी है और जो एक सामान में समस्या जो यहां देखने मों मिली है सामने आई है अस्पतार को लेकर स्वास्ति पेंद्र को लेकर है जो लगबग सभी गर्म पंचायकों में लेगा गया है और हमने जाना भी है कि स्वास्ति केंद्र या उप स्वास्ति केंद्र की केवल ना मात्र बेंडिंग वहां पर मौजूद है ना तो वहां कोई डॉक्टर है ना ही कि वहां किसी की तरह की कोई सुविदा का लाप किसी ग्राम बासी को मिल पाता है मेरा मुझे सरकार्ट निवेधन है कि स्वास्ते विभाग पर जो है इस पर पहुंचाने की शिकायते भी कई बार हो चुकी है लेकि कोई भी समाधाल कोई बी सुनाइब आस्पर नहीं हो पाई है शबले के साथ में नाजम चुटेने कोई